Hello students, today we start our next chapter of our 8th class, lesson 23, Australia geographical features. ये चैप्टर ज्योग्राफी के अंडर में आता है। इसमें देखेंगे कि Australia कॉन्टिनेंट के एरियाज़ के बारे में, उसकी लोकेशंस, उसके एक्सपेंशन और इसके अलावा इसका जो सरफेस के स्ट्रक्चर कैसे डिवाइड हुआ है, देन क्लाइमेट के बारे में एंड नेक्स्ट इसके वेजिटेशन एंड एनिमल्स के बारे में इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो इसमें ये बताया है कि जो Australia कॉन्टिनेंट है ये पूरा का पूरा सदर्न हेमिस्फीयर में लाइस करता है। अब सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, सी इंडिया जो, जो अर्थ है वो इक्वेटर के थ्रू, इक्वेटर के कारण टू पार्ट्स में डिवाइड हो गई, ये पूरी हाफ सेंटर से निकली इक्वेटर, राइट। ओके, तो इसके कारण जिसके ऊपर का जो सेमी स्फीयर टाइप फॉर्म होता है, ओके, ये जो ऊपर का पार्ट है this is called the northern hemisphere और नीचे का जो पार्ट है ये कहलाता है southern hemisphere. See in this map. Okay, ये जो लाइन गई है जीरो डिग्री पे दैट इज अ इक्वेटर, इसके नीचे लाइज करता है साउथ ऑफ Australia, इसीलिए ये पूरा का पूरा सदर्न हेमिस्फीयर में लोकेट है। ओके, देन यहाँ पे ये भी बताया कि ये जो सेवन कॉन्टिनेंट्स होते हैं उसमें से सबसे स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है ये वर्ल्ड का। एंड अगर इसके आसपास का ओशियन देखें तो ये टू, दो ओशियन से कवर होता है, इस साइड से पूरा इंडियन ओशियन एंड यहाँ से ये पूरा पैसिफिक ओशियन से कवर है। क्लियर नाउ इसमें आगे बताया है कि इसके इम्पोर्टेंट, जैसे इंडिया के इम्पोर्टेंट आइलैंड्स हैं अंडमान एंड निकोबार और लक्षद्वीप, ऐसी इसके भी टू सबसे मेन आइलैंड्स है, that is हम New Zealand and the Tasmania. Clear, जो कि इसके पास में है, तो और ये Australia का ही पार्ट है। इसी और Australia जो कॉन्टिनेंट है वो सा-, चारों साइड से ओशियन से कवर है, इसीलिए इसको ओशियनिक कॉन्टिनेंट भी बोला जाता है। क्लियर। और इसके जो मेन आइलैंड, जो इसके अगर अपन इसके एक्सपेंशन के बारे में देखें, लैटिट्यूड्स देखें, तो ये लैटिट्यूड, अ, कहाँ से कहाँ तक लाइज करता है, ten degree south to twenty nine degree south latitudes में। ओके, एंड लॉन्गिट्यूड्स अगर देखें तो one hundred thirteen degree east to one hundred fifty three degree east longitude. See here. Okay, latitudes क्या होते हैं, जो ये वाली जो लाइंस होती है, जो डिग्रीज लिखी है ऐसे में, okay, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, ये हैं लॉन्गिट लैटिट्यूड्स लाइन और these are the longitudes. Clear. Okay, तो लैटिट्यूड अगर इसका एक्सपेंशन जैसे बताया, ये लगभग टेन डिग्री साउथ से स्टार्ट होकर थर्टी नाइन डिग्री साउथ तक ये लोकेट करता है। क्लियर, ये लॉन्गिट्यूड वाइज और लैटिट्यूड वाइज ये one hundred thirteen to one hundred fifty three degree east. East क्यों? क्योंकि ये जो मेन लाइन है, ओके, ये मेन लाइन के जो मेन लॉन्गिट्यूड है प्राइम मेरिडियन इसके ईस्ट में है, ओके, इसलिए यहाँ पे ईस्ट एंड वेस्ट से डिवाइड है। नेक्स्ट इसमें आगे इसके एक्सपेंशन के बारे में अगर देखें तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जो लाइन है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन वो इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर देती है। जैसे इंडिया से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकली है, इसके कारण ये टू पार्ट्स में डिवाइड होता है। ऐसे ही सेम Australia के बीच में से एक लैटिट्यूड पास होती है, that is a tropic of Capricorn, ये Australia को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देती है। ओके, नाउ एरिया के बारे में अगर देखें तो इसका जो एरिया है अगर नॉर्थ टू साउथ देखेंगे, नॉर्थ टू साउथ, तो इसका नॉर्थ टू साउथ इसका एक्सपेंशन है thirty two hundred means three thousand and, uh, two hundred kilometres और वेस्ट टू ईस्ट इसका है three thousand and nine hundred kilometres approximately. और ये ईस्ट साइड से, ईस्ट साइड से सराउंडेड है कोरल सी से, पैसिफिक ओशियन से, ओके, एंड ऑल्सो बेटा तस्मान सीज, ओके। और नॉर्थ, ये नॉर्थ मीन्स ऊपर साइड से सराउंडेड है Guinea island, bay of Caribbean and Timor seas, Arafura seas and इसका साउथ वेस्ट जो पोर्शन है, साउथ वेस्ट पोर्शन, ये वाला पोर्शन, ओके, ये पोर्शन यहाँ से ये कवर्ड है इंडियन ओशियन से। और साउथ ईस्ट पोर्शन लाई, इसमें south east side, south east means ये डायरेक्शन यहाँ पे आता है तस्मानिया डेजर्ट लाइज करता है, ओके। तस्मानिया डेजर्ट के अलावा ये New Zealand and Fiji, okay, ये आइलैंड्स इसके ईस्ट साइड से लोकेट, ईस्ट साइड में लोकेट होते हैं। और, और इसकी अगर इम्पोर्टेंट कंट्रीज, इस कॉन्टिनेंट के अगर इम्पोर्टेंट कंट्रीज की बात करें तो कौन-कौन सी, Australia, Australia, New Zealand, पोरोन, पोरो न्यू गिनी, ओके, फिजी, ये इसकी इम्पोर्टेंट कंट्रीज हैं। Got it. And the Australia is one of the, ये जो Australia एक ऐसी कंट्री है वर्ल्ड में, ओके, जो कि पूरे को-, मतलब which is the continent also and as well as it is a country also, okay. Now इसको इसी कारण से इसको आइलैंड कंट्री कॉन्टिनेंट भी बोला, आइलैंड कॉन्टिनेंट भी बोला जाता है। और इसका टोटल अगर एरिया देखें कि Australia कॉन्टिनेंट टोटल कितने एरिया में स्पेंड है, so that is um twenty seven lakh and eighty, sorry seventy six lakh eighty six thousand and eight hundred and fifty square kilometre, ये इसका टोटल एरिया है, ओके, इस कॉन्टिनेंट का। नाउ ये तो हो गया इसके इंफॉर्मेशन, इसकी मतलब कितनी लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, इसका एक्सपेंशन के बारे में। अब देखेंगे इसके सरफेस के बारे में। तो जो Australia कॉन्टिनेंट है इसका फिजिकल जो स्ट्रक्चर है, फिजिकल जो सरफेस Australia का, ये फोर पार्ट्स में डिवाइड किया गया। First one is western plateau, second one is central lowland, third one is eastern mountain range and fourth is, uh, coastal plain.
So start from the western plateau. तो वेस्टर्न प्लेट्यू में अगर बात करें तो ये वेस्टर्न साइड लोकेट होता है, इसके नेम से ही क्लियरिफाई हो रहा है। ओके, तो ये वेस्टर्न प्लेट्यू इसके वेस्ट साइड से है और बाकी तीनों बाकी ये जो फोर पार्ट्स होते हैं उसमें से सबसे ज़्यादा एरिया वेस्टर्न प्लेट्यू कवर करता है। मीन्स टोटल जो अगर Australia के एरिया को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करें तो लगभग टू थर्ड एरिया जो है वो वेस्टर्न प्लेट्यू कवर करता है इसका। ओके, जो कि पूरा नॉर्थ से वेस्ट पोर्शन और पूरा साउथ तक ये पूरा एरिया है। गॉट इट। और बाकी जो वन थर्ड बचा है, ओके, इसी वन थर्ड में बाकी तीन पार्ट्स डिवाइडेड हैं। ओके, नाउ इसके जो कई सारे एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कम रेन होती है, जिस कारण से ये एरिया डेजर्ट या फिर सेमी डेजर्ट बन चुके हैं। और इसका जो नदर्न पार्ट है, ऊपर का जो पार्ट है इस कॉन्टिनेंट का, वो ग्रेट सैंडी डेजर्ट के नेम से जाना जाता है। उसका जो सदर्न पार्ट है, नीचे का जो पार्ट है इस कॉन्टिनेंट का, that is named as a Great Victoria Desert. Okay, means जो ग्रेट सैंडी डेजर्ट है ये कॉन्टिनेंट के नॉर्थ पार्ट में लोकेट करता है और जो ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट है ये कॉन्टिनेंट के साउथ पार्ट में प्रेजेंट है। क्लियर नाउ। और यहाँ का जो एरिया है ये ओल्ड रॉक्स से बना हुआ है, इसमें काफ़ी ज़्यादा मिनरल्स भी प्रेजेंट है, मतलब यहाँ पे मिनरल्स के बहुत अच्छा डिपोजिशन या कलेक्शन है यहाँ की सरफेस में, अंडर सरफेस में। ओके, और जो वर्ल्ड की फेमस माइंस हैं, ओके, ये दो माइंस जो नेम दिए हैं कालगोलीज एंड कोलार्डीज, ये काफ़ी ज़्यादा फेमस गोल्ड माइंस है जो कि यहाँ पे ही सिचुएटेड है Australia के वेस्टर्न प्लेट्यूज में। ना ये तो हो गया Australia के वेस्टर्न प्लेट्यू के बारे में। अब जो नेक्स्ट दिया है सेंट्रल आइलैंड, ये सेंट्रल आइलैंड लोकेट करता है वेस्टर्न प्लेट्यू और ईस्टर्न माउंटेन रेंज के बीच में। मतलब जो फर्स्ट लैंड अपन ने फर्स्ट लैंड फॉर्म पढ़ा था, इसका फर्स्ट लैंड और सेकंड जो इसका पार्ट है, ओके, सरफेस का, इन दोनों फर्स्ट एंड थर्ड के बीच में लाइज करता है सेकंड वाला, ठीक है, eastern sorry central lowland. Clear. और इसका अगर एक्सपेंशन का देखें तो बे ऑफ कैरिबियन से स्टार्ट होता है इंडिया के, सॉरी Australia के south side, Bay of Caribbean ये है कैरिबियन, ओके, यहाँ से स्टार्ट होता है पूरा नीचे तक। गॉट इट, क्लियर। ये तो हो गया वेस्टर्न सी, ये तो हो गया पूरा वेस्टर्न प्लेट्यू। फिर यहाँ से ये लगभग स्टार्ट होता है बे ऑफ कैरिबियन से लेके यहाँ तक, ओके। और ये जो थर्ड जो अपन ने देखा है यहाँ पे ईस्टर्न माउंटेन रेंज, ये यहाँ से स्टार्ट होता है टिल द ये पूरा, ओके, लगभग ये अप्रोक्स ऐसा है सीधे। ये हो गया western plateau, this is a central lowland, this is a eastern mountain range and the fourth one is coastal plains. ये कोस्टल प्लेन्स, ठीक है, ये हो गए फोर इसके डिवीजन्स। नाउ सी, ये, ये, अ, क्लियर हो गया ना। इसके अलावा यहाँ पे बताया है कि यहाँ से कई सारी ऐसी रिवर्स है, मैनी रिवर्स, अ, ये जो लो लैंड्स है यहाँ पे बहुत सारी रिवर्स यहाँ पे फ्लो होती है कि एंड जो कि इनलैंड, अ, लेक में जाके डूब जाती है। इनलैंड मतलब वो सी में ना पहुँच के यहीं की लेक्स में वो क-, कम ओवर हो जाती है। वो लेक, अ, रिवर्स का लास्ट पॉइंट सी में ना जाके, अ, वो लेक्स में होता है, जिसमें सबसे बिगेस्ट रिवर मानी जाती है इसकी lake Eyre. Okay, Eyre lake Eyre जो लेक है ये, ये यहाँ की सबसे लार्जेस्ट लेक में क्या इंक्लूड होती और साथ ही साथ इसके आसपास का जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा एरिया ड्रेनेज एरिया बनाता है। अभी इनलैंड ड्रेनेज एरिया क्या होता है, इनलैंड मीन्स मैंने अभी बता दिया, जो इनलैंड्स होती मतलब रिवर्स सीज में ना रीच, समुद्रों में ना जाके लेक में ही, अ, मिल जाती हैं। ओके, तो ये होता है इनलैंड वाटर एरिया। और उससे जो ड्रेनेज सिस्टम होता है, ड्रेनेज मीन्स होता है किसी भी रिवर का जो सिस्टम होता है वाटर का, that is called the drainage. Okay, तो ये जो लेक एरा है ये इनलैंड ड्रेनेज एरिया बनाती है। क्लियर, जैसे इसमें आगे दिया भी है दैट इनलैंड ड्रेनेज एरिया एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पे वाटर, रिवर का वाटर फ्लो होता है। ओके, और वो वाटर समुद्र में ना जाके, सी में ना जाके उसी के आसपास के किसी अदर वाटर बॉडी में मिल जाता है। क्लियर। और अगर यहाँ की इम्पोर्टेंट रिवर्स के बारे में देखें तो सबसे ज़्यादा दो इम्पोर्टेंट रिवर्स हैं, that name is Meru and Darling. Okay, ये दोनों रिवर्स यहाँ की इम्पोर्टेंट रिवर्स है एंड ये दोनों रिवर्स समुद्र में जाके मिल जाती हैं आगे जाके। ओके, और इसका जो साउथ ईस्ट पार्ट है कॉन्टिनेंट का, ये आ-, आर्टिशियन, आर्टिशियन बेसिन बनाता है। आर्टिशियन बेसिन कैसे बनाता है? क्योंकि यहाँ पे आर्टिशियन वेल्स बने हुए। आर्टिशियन वेल्स सिक्स चैप्टर में देखा था कि ऐसे वेल्स जब इंटरनल अर्थ फोर्स के कारण, अर्थ के नीचे के फोर्स के कारण अगर नीचे का पानी ऊपर आता है, okay, that is called the artesian wells. Clear? Okay, और इसी आर्टिशियन वेल्स के कारण ये एरिया आर्टिशियन बेसिन कहलाता है। और इसमें से जो वाटर आता है ना रिवर्स में, ये कैटल रियरिंग्स के लिए, मतलब पशुपालन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। क्लियर दिस सेकंड। नाउ अब थर्ड पार्ट में थर्ड सरफेस को देखेंगे, that is a eastern mountain range. ये ईस्टर्न माउंटेन रेंज जो सेकंड देखा था सेंट्रल लोलैंड, इसी के पैरेलल चलता है। ओके, ये माउंटेन रेंज के पैरेलल, और ये स्टार्ट कहाँ से कहाँ तक है? केप, केप यॉर्क पेनिनसुला से स्टार्ट होता है, तस्मानिया आइलैंड, जो तस्मानिया आइलैंड है साथ में वहां तक सी है। यहाँ पे है केप यॉर्न। ओके, यहाँ ये केप यॉर्न से स्टार्ट होता है और कहाँ तक जाता है पूरा ये तस्मानिया आइलैंड, ये पूरा एरिया कवर करता है लगभग। Got it.
नाउ इसमें आगे बताया है कि ये जो माउंटेन्स है यहाँ, सॉरी ये जो रेंज है, ये जो लैंड फॉर्म है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हाई प्लेट्यूज बिल्ट अप है, मतलब हाई प्लेट्यूज बने और इन्हीं हाई प्लेट्यूज को ग्रेट डिवाइडिंग रेंज बोला जाता है। क्लियर। और आ, अगर इसके माउंटेन्स की ब्रेथ के बारे में देखें, यहाँ मतलब ये जो एरिया है ये बहुत ही ज़्यादा नैरो है, सकरा है, मतलब बहुत चौड़ा नहीं है ये एरिया। ओके, एंड लेकिन जो जैसे जैसे अपन साउथ में आते जाते इसकी यहाँ के माउंटेन्स की लेंथ बढ़ती जाती है। Okay, as compare to the north, south के पार्ट ज़्यादा हाई है as compare to the north area. Okay, और अगर यहाँ की हाईएस्ट माउंटेन रेंज देखें कि सबसे हाईएस्ट पॉइंट क्या है Australia का, so that that name is Kosciuszko. Okay, Kosciuszko is the highest peak of the continent Australia. Clear? The third one. Now come to the fourth, coastal plain. अब कोस्टल प्लेन में ये बताया गया है, देखो नेम से ही आ रहा है समझ में, coastal plain means it lies है ना कोस्टल पार्ट, मतलब जिसका जो कोस्टल है यहाँ पे ये होता है। Clear? This is the oceanic water around, मतलब इसके there is a oceanic water all around the continent. Starting में ही देखा था जो कॉन्टिनेंट का पूरा जो है, ओके, ये पूरा जो रीजन है ये पूरा ओशन से कवर है, राइट। ओके, तो जो ये जो कोस्टल रीजन ये किसके अंडर में आता है? कोस्टल प्लेन के अंडर में। सी है, अगर इसमें क्लियर दिख रहा है, ये जो पूरा रीजन है ये पूरा क्या कहलाता है? कोस्टल प्लेन। ओके, टिल ये गॉट इट नाउ. हेंस यहाँ का जो कोस्टल प्लेन है इस कॉन्टिनेंट का वो थोड़ा सा नैरो है, ठीक है। और यहाँ की जो लैंड फॉर्म है, मतलब कोस्टल रीजन्स की, यहाँ पे sand, sea sands and water borne soils ये यहाँ के यहाँ पे पाई जाती हैं। क्लियर ना। इसी लैंड फॉर्म के बारे में आगे बताया है कि यहाँ का जो नॉर्थ ईस्ट कोस्टल है, यहाँ पे लॉन्ग कोरल रीफ मिलने देखने को मिलता है। कोरल रीफ बेसिकली होता है और इन्हीं रीफ को ग्रेट बैरियर रीफ बोला जाता है। क्लियर। अब ये कोरल रीफ कहलाते क्या, ग्रेट बैरियर रीफ है क्या, ये देखेंगे। ओके, सो अगर हम इसको देखने के पहले इसकी डिस्टेंस देखेंगे कि इसकी जो ये वर्ल्ड में काफ़ी ज़्यादा फेमस और इसका टोटल डिस्टेंस कितना है, लेंथ 1920 किलोमीटर्स। क्लियर, जो कि कोस्टल के पास में लगभग hundred to sorry eleven to hundred kilometres तक कोस्टल के आसपास बनता है। ओके, अब ये कोरल रीच रिज जो है ये, ये बनता कैसे है कि ये कोरस के डिपोजिशंस के कारण, मतलब जो कोरस इंसेक्ट्स होते हैं जब वो मर जाते हैं तो उनका जो स्केलेटन्स होते हैं, ओके, उनकी जो बोन्स एंड बॉडी होती है वो एक जगह कलेक्ट होती, डिपॉजिट होती जाती है। ओके, और फिर उसके कारण से लैंडफॉर्म बनता है। अब ये कोरस क्या होते हैं, बेसिकली कोरस काफ़ी ज़्यादा छोटे-छोटे कीड़े होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं जो सॉइल्स उसमें ओशन में पाए जाते हैं या फिर सी में पाए जाते हैं। क्लियर।
एंड they live, ये बेसिकली जो सी रॉकी सीज फ्लोर होते हैं वहाँ पे मिलते हैं और ये कोरस ग्रो होते हैं वार्म एरिया में, थोड़ी सी गर्माहट वाले एरिया में, क्लियर क्लीन एंड क्लियरेंस जो सोलो वाटर्स ट्रॉपिकल रीजन्स में ये पाए जाते हैं। और जब इन कोरल्स की डेथ हो जाती है तो ये जहाँ पे रहते हैं या फिर जहाँ पे भी कोई रॉक वगैरह है तो वहाँ पे ये चिपक जाते हैं, ओके, स्ट्रिक हो जाते हैं, वहीं पे वो रुक जाते हैं और उसी जगह से न्यू कोरस ग्रो होने लगते हैं। ओके, तो ऐसे ये पूरा कोरस और ये जो को और जब ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में कलेक्ट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इकट्ठे हो जाते हैं, बनते जाते हैं, तो इससे जो लैंडफॉर्म, इससे जो स्ट्रक्चर सामने आता है, that structure is called the coral reef. Okay, now अब ये कोरस जो रीफ होती है वो बहुत ही ज़्यादा कलरफुल होते हैं और जहाँ पे जब ये इकट्ठे हो जाते हैं बहुत सारे तो ये कलर कई अलग-अलग डिफरेंट शेड्स में कलेक्ट, शेड में कलेक्ट होते कलर्स, ठीक है, कलरफुल एरिया बना देते और जिसके कारण से कई सारे वर्ल्ड के लोग यहाँ पे घूमने आते इस चीज़ को देखने के लिए। ओके, और यहाँ की जो सबमरीन्स ड्राइव, सबमरीन्स ड्राइव को एंजॉय करते ताकि वो कोरस को काफ़ी ज़्यादा अच्छे क्लोजली तरीके से देख सके। ओके, और इस कॉन्टिनेंट का जो साउथ ईस्ट पार्ट है वहाँ पे लाइस क्या करता है, New Zealand. Okay, and New Zealand is a mountainous island, मतलब जो न्यूजीलैंड एक माउंटेन आइलैंड, यहाँ पे ज़्यादातर माउंटेन्स है न्यूजीलैंड में। In the south and north and south island, जो इसका नॉर्थ एंड साउथ आइलैंड में है, there sketches of a mountain range from the north to south. मतलब अगर न्यूजीलैंड की बात करें तो न्यूजीलैंड में नॉर्थ माउंटेन्स काफ़ी ज़्यादा रेंज बड़ी बड़ी है, नॉर्थ से लेके साउथ तक सभी में फैली हुई हैं वो। इन द सदर्न आइलैंड, इसी का जो सदर्न, सदर्न पार्ट है, इसका जो नीचे का पार्ट है, that is called the south, south Alps. Okay, south Alps बोलते हैं जो। And the narrow Cook Strait divides, और एक इसके बीच में से स्ट्रिप निकली है। ओके, ये स्ट्रिप डिवाइड करती है इस कॉन्टिनेंट को साउथ और नॉर्थ पार्ट में। ओके, नॉर्थ एंड साउथ में ये जो कॉन्टिनेंट है न्यूजीलैंड, ये डिवाइड कैसे होता है, because of a Cook Strait. Clear, ये तो हो गया पूरे फोर लैंड फॉर्म्स के बारे में। कौन कौन सी लैंड फॉर्म्स थी, फर्स्ट देखेंगे western plateau, second one is central lowland, third one is eastern mountain range and fourth one is coastal region. Okay, ये तो हो गई चार लैंड फॉर्म्स। अब इसके अलावा जो नेक्स्ट है क्लाइमेट एंड वेजिटेशन, वेजिटेशन और wild life, that we will discuss in our next video. Hello student, welcome once again in our class and इस इस वीडियो में चैप्टर ट्वेंटी था जो Australia कॉन्टिनेंट था उसके बारे में आगे देखेंगे, इसके क्लाइमेट और वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ के बारे में। और बाकी का जो पोर्शन है मतलब Australia कॉन्टिनेंट का एक्सपेंशन, इसके जो चार सरफेस देखे थे, okay, that you can study from the first video of this chapter. तो यहाँ पे देखेंगे जो क्लाइमेट है Australia का, जैसे कि पहले भी पढ़ा था, जो Australia कॉन्टिनेंट है ये कि ये पूरा का पूरा सदर्न हेमिस्फीयर में लाइस करता है। सदर्न हेमिस्फीयर में लाइस करने के कारण इसका जो कॉन्टिनेंट टेम्परेचर है, इसका टेम्परेचर नॉर्थर्न कंट्रीज के नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की कंट्री से एकदम अपोजिट है। फॉर एग्जांपल जैसे इंडिया, ओके, इंडिया कहाँ पे है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, okay, and Australia is in southern hemisphere. It means अगर इंडिया में विंटर होगी तो सम, तो Australia में क्या होगा? समर, ओके। अगर यहाँ पे गर्मी है चल रही है तो Australia में ठंड रहेगी। गॉट इट। यहाँ पे लिखा भी है when India which is in the northern hemisphere है समर, इंडिया जो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाइस करता, तो इंडिया में कौन सा सीजन है? Suppose summer. So at that time there is a winter in Australia. तो उसी टाइम पे Australia में सीजन कौन सा रहेगा? विंटर का। क्लियर ना। अब इसके रेनफॉल के बारे में देखेंगे कि जो रेन्स यहाँ पे जो रेन्स होती है वो मेनली किस विंड के कारण होती हैं? साउथ ईस्ट विंड, मतलब साउथ ईस्ट डायरेक्शन से जो ट्रेड विंड्स आती हैं उस उन विंड्स के कारण यहाँ पे रेन होती है, ओके। और जो Australia कॉन्टिनेंट है वो सर्फ, सर्फ्यूरस स्ट्रक्चर शेप होने के कारण यहाँ पे जो ईस्टर्न माउंटेन रेंज है कि इस कॉन्टिनेंट की यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हाई रेनफॉल होती है। और हाई रेनफॉल या, या इन जो सॉरी जो इस कॉन्टिनेंट का थर्ड जो लैंडफॉर्म देखा था that name is eastern mountain range, okay. ये जो ईस्टर्न माउंटेन है जिस पूरे कॉन्टिनेंट में यही ईस्टर्न माउंटेन रेंज है जहाँ पे हाई माउंटेन्स बने हुए। इसके अलावा Australia के पूरे पार्ट में कहीं पे भी हाई माउंटेन्स नहीं, ओके। और इसी हाई माउंटेन्स के कारण जो ये रीज़न है यहाँ पे तो हैवी रेनफॉल हो जाती, लेकिन इसके अलावा जो बाकी के जो पार्ट्स बचते मीन्स वेस्टर्न पार्ट इसका, ओके, या फिर सेंट्रल पार्ट, यहाँ पे रेनफॉल इतनी ज़्यादा नहीं होती और ये रीजन एरियाज ड्राई रह जाते हैं। क्यों? क्योंकि इस रीजन में तो हाई माउंटेन्स और यही हाई माउंटेन्स जो विंड्स आती है ना, उन विंड्स को हैवी रेनफॉल की जो विंड्स आती है हैवी वाटर लेके, ओके, उनको स्टॉप कर देते, वहीं पे रोक देते, जिस कारण से यहाँ का जो वेस्टर्न पार्ट है वो ज़्यादातर ड्राई रहता है, बहुत ही ज़्यादा सूखा बना रहता है। क्लियर? इसी से यहाँ पे डेजर्ट है। गॉट इट नाउ इसमें आगे बताया है in the north coast बाय द जो इसका नॉर्थ कोस्ट ट्रे, ट्रेड विंड्स हैं, ओके, ट्रेड विंड के कारण यहाँ का जो नॉर्थ कोस्ट रीजन है और जो साउथ कोस्ट रीजन है, तस, स्पेशली तस्मानिया रीजन, यहाँ पे अगर थोड़ी बहुत हल्की बहुत रेनफॉल होती भी है तो ये किस कारण से होती है, विंटर विंड के, विंड के कारण से। क्लियर, ये तो हो गया क्लाइमेट के बारे में। अब आगे देखेंगे इसके वेजिटेशन के बारे में। तो वेजिटेशन के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि दो climate and the surface structure of an of any area affect the vegetation, मतलब किसी भी किसी भी कॉन्टिनेंट का या फिर किसी भी पर्टिकुलर एरिया का जो वेजिटेशन है वो उस एरिया के क्लाइमेट और साथ ही साथ वहाँ का सरफेस स्ट्रक्चर, मतलब वहाँ की ज़मीन, लैंड, आसपास का किस टाइप का वहाँ पे एरिया है, ओके, इससे यहाँ का किसी भी एरिया का वेजिटेशन अफेक्ट होता है, ओके, या फिर ये भी कह सकते हैं कि उसी से उसका वेजिटेशन डिसाइड होता है। नाउ इसमें आगे बताया है that the vegetation are found in Australia as per as per rain distribution, मतलब यहाँ पे अलग अलग टाइप का वेजिटेशन पाया जाता है, मतलब जहाँ पे ज़्यादा रेनफॉल होती है वहाँ पे अलग होता है, डेजर्ट एरियाज में अलग, मतलब जो वेजिटेशन है वो भी बहुत वेरियस टाइप्स के होते हैं। Clear. The coastal region which receives, जो इसके कोस्टल रीजन से जहाँ पे हैवी रेनफॉल होती है वहाँ पे लॉन्ग ट्रीज एंड फॉरेस्ट होते हैं, और लेकिन इसका जो वेस्टर्न और सेंट्रल पार्ट है वो काफ़ी ज़्यादा सूखा होता है, जैसे अभी देखा था क्यों सूखा होता है, वहाँ पे विंड नहीं आन विंड आ नहीं पाती, हैवी रेनफॉल, ओके, तो जिस कारण से ये एरिया ड्राई रह जाता है और ड्राई होने के कारण यहाँ पे थॉर्नी बुशेस ग्रासेस जो होती हैं वो ज़्यादा ग्रो होती है, मतलब यहाँ पे लॉन्ग ट्रीज नहीं होते इतने ग्रो। क्लियर ना। आगे बताया है दैट ये ट्रॉपिकल रीजन में जो इसके कुछ पार्ट ट्रॉपिकल रीजन में लाइज करता है। ट्रॉपिकल रीजन मीन्स होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। ये अर्थ में जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के ये जो बीच का पूरा रीजन है that is called the tropical region, okay. तो ये ट्रॉपिकल रीजन में होने के कारण जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट होते हैं, मतलब इस जगह में जो फॉरेस्ट है यहाँ पे, ठीक, So the tropical forests are found in a northern part, northern and the northeast part, uh, north eastern coastal region. Okay, मतलब इस कॉन्टिनेंट का, uh, इस कॉन्टिनेंट में जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट वो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, कॉन्टिनेंट के इस रीजन में, नॉर्थ रीजन में, ओके, या फिर नॉर्थ ईस्ट रीजन में, मतलब इन रीजन्स में ज़्यादातर ट्रॉपिकल फॉरेस्ट पाए जाते हैं। क्लियर, जहाँ पे हैवी रेन, क्योंकि ये जो रीजन है यहाँ पे हैवी रेनफॉल होती है, that's why, okay, they are they are like a monsoon forest, okay, ये एक मानसून फॉरेस्ट की तरह होते हैं। मानसून फॉरेस्ट मतलब जहाँ पे सीजनल टाइप, सीजन के कारण।
लीव्स अपनी शेड करते हैं। सीज़न के कारण में जैसे जब समर सीजन्स होता है तो यहाँ पे लीव्स जो यहाँ के ट्रीज होते हैं इन फॉरेस्ट के, वो अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं, मतलब उनको झड़ा देते हैं। जैसे ही रेनी सीजन आता है तो न्यू फ्रेश लीव्स भी आने लगती हैं। ओके, तो मतलब जो सीजन्स के कारण इनकी लीव्स कम ज़्यादा होती हैं और यहाँ, यहाँ के फॉरेस्ट का थोड़ा सा स्ट्रक्चर भी चेंज होता है, that are called the monsoon forest. Okay, तो यहाँ पे, यहाँ पे मानसून फॉरेस्ट भी पाए जाते हैं, but, uh, they are the evergreen, लेकिन तब भी ये फॉरेस्ट ज़्यादातर एवरग्रीन रहते हैं। एवरग्रीन मतलब होता है ऐसे जंग फॉरेस्ट या फिर ऐसा वेजिटेशन जो कभी भी सूखता नहीं है, मतलब हमेशा हरा भरा रहता है। ओके, और अगर यहाँ के इंपॉर्टेंट ट्रीज के बारे में देखें तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट ट्रीज कौन-कौन से पाए जाते हैं? देवदार और इसके अलावा dates and bamboo trees. Okay, ये यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पाए जाते हैं। बैम्बू और बॉटल जो ट्रीज होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीज हैं यहाँ की। एंड यूकेलिप्टस एक ट्री होता है यूकेलिप्टस जिसकी काफ़ी लंबी लंबी सी लीव होती है, लाइक इस टाइप की। ओके, इससे भी लंबी पतली मतलब नैरो एंड लॉन्ग लीफ होती है यूकेलिप्टस ट्री की। ओके, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड मेन ट्री है यहाँ के ऑस्ट्रेलियन फॉरेस्ट का। एंड यहाँ के अगर यूकेलिप्टस ट्री के बारे में देखें तो यहाँ पे यूकेलिप्टस ट्री की 500 से ज़्यादा स्पीसीज, मतलब 500 से भी ज़्यादा प्रजाति के यूकेलिप्टस इस कॉन्टिनेंट में Australia में ग्रो हो रहे हैं। ओके, एंड, एंड, uh, और एक जानवर पाया जाता है, एक एनिमल होता है, that name is koala. Okay, koala एक एनिमल है जो कि यहाँ के जंगलों में बहुत ज़्यादा पाया जाता है and he use to live in a trees. Okay, पेड़ों में रहता है और वो बेसिकली यूकेलिप्टस ट्रीज की जो लीव्स होती है उसको खाता है। ओके, उसका ये मेन फूड होता है। क्लियर? नाउ इसका जो सेंट्रल रीजन है, ये तो हो गया इंडिया के, सॉरी Australia के northern and north east part के बारे में। अब इंडिया, Australia का जो सेंट्रल रीजन है, ओके, यहाँ पे लिट को काफ़ी मतलब थोड़ी सी कम रेनफॉल होती है, ज़्यादा खास बारिश होती नहीं है। ओके, इस कारण से यहाँ पे ट्रीज भी हैं और साथ ही साथ ग्रासेस भी ग्रो होते हैं। कम बारिश होने के कारण ग्रासेस भी हैं और ट्रीज भी यहाँ पे present. Okay, and there are two type of grasslands, यहाँ पे दो टाइप की ग्रासलैंड्स है। अब वो कौन कौन से ये देखेंगे। In the north there is a tropical grasslands. Okay, जिसका नॉर्थ पार्ट है Australia कॉन्टिनेंट, जो Australia कॉन्टिनेंट में जो सेंट्रल रीजन है उसके सेंट्रल रीजन के भी नॉर्थ पार्ट में ट्रॉपिकल ग्रासलैंड पाई जाती है। क्यों? क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के ऊपर है। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के ऊपर होने के कारण ये ट्रॉपिकल रीजन कहलाता है, राइट। ओके, सो यहाँ पे ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स पाई जाती है। एंड इसका जो साउथ पार्ट है यहाँ पे जो मेन जो रिवर्स बताई थी Murray river and Darling river, तो मो-, मोरे डार्लिंग बेसन, उस रिवर का जो बेसन बनता है, उस रिवर से जो लैंडफॉर्म बनती है, ओके, वहाँ पे टेम्परेट ग्रासलैंड पाई जाती है। What is that called? A temperate grassland. और टेम्प, क्योंकि ये टेम्परेट, अ, जोन में बनता है। ओके, और इसी को डाउन्स भी बोलते हैं। What is a downs? Downs basically एक ग्रासलैंड है जो कि कहाँ पे बनता है? मोरे डार्लिंग बेसिन पे। Okay, Murray Darling, Darling basin पे बनने के कारण बनता है और इसको टेम्परेट ग्रासलैंड के कैटेगरी में ही आता है। क्लियर? ये तो हो गया फॉरेस्ट के बारे में। अब एनिमल्स का यहाँ पे देखेंगे कि there are lot of kangaroos in regions में बहुत ज़्यादा कंगारूज पाए जाते हैं। ओके, कैंगरूज, इसीलिए कैंगरू या, या कंगारू भी प्रोनाउंस कर सकते हैं और we call is a kangaroo also. Okay, तो यहाँ पे कंगारू ज़्यादा होते हैं और साथ ही साथ ये Australia का नेशनल एनिमल भी कहलाता है। क्लियर? इसके अलावा और भी कई एनिमल्स हैं जो यहाँ के जंगलों में और बर्ड्स भी हैं जो यहाँ की जंगलों में पाए जाते हैं, लेकिन उसमें से सबसे इम्पोर्टेंट है और जो सब, दैट इज अ ईम्यू। जो ईम्यू होती है, emu is a large size bird. Okay, ये बड़ी साइज की बर्ड होती है जो कि अपने वेट के कारण फ्लाई नहीं कर सकती। Okay, which can not fly, but ये फ्लाई तो नहीं कर सकती लेकिन काफ़ी ज़्यादा फास्ट, अ, अ, दौड़ सकती है। ओके, काफ़ी ज़्यादा फास्टली स्पीड में ये रन कर सकती है। क्लियर ना? ये तो हो गया ईमू रिवर बर्ड के बारे में। अब नेक्स्ट जो बर्ड है that name is kookaburra. Okay, जो कोकाबुरा रिवर, जो कोकाबुरा बर्ड है, the kookaburra is known as a laughing jackal. Okay, इसको लाफिंग जैकाल बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये इसकी जो लाफ हंसने की या फिर बोलने की जो आवाज़ है वो call like a calls. Okay, मतलब इसकी थोड़ी सी फनी टाइप की हंसी की आवाज़, इसीलिए इसको लाफिंग जैकाल्स भी बोलते हैं। क्लियर नाउ अब the next one is lyre river bird. जो ले बर्ड है it is one of the most beautiful bird of the world. Okay, world की सबसे ब्यूटीफुल बर्ड में आती है। Now the last one is kiwi. Kiwi and penguin के बारे में तो आपने नाम सुना ही होगा। कीवी एंड पेंगुइन्स तो आप जानते हो कि वाइट एंड ब्लैक कलर के ज़्यादातर होते हैं। ओके, एंड जो कीवी एंड पेंगुइन्स है ये यहाँ की काफ़ी ज़्यादा फेमस बर्ड्स है और ये specially south you sorry north New Zealand में ये बहुत ही ज़्यादा पाई जाती है। मतलब इंडिया, सॉरी Australia के कॉन्टिनेंट की बात करें तो ये Australia में न्यूजीलैंड में कीवी एंड पेंगुइन्स ज़्यादा पाए जाते हैं। एंड कीवी न्यूजीलैंड की नेशनल बर्ड है। Okay, and this can not fly but can can run very fast. ये उड़ नहीं सकती बट जैसे कि यू इम्यू का देखा था वो वेट के कारण बढ़ लार्ज साइज होने के कारण ये उड़ नहीं सकती लेकिन बहुत ही ज़्यादा फास्ट रन कर लेती। ऐसे ही सेम जो कीवी बर्ड है ये भी उड़ नहीं, फ्लाई नहीं कर पाती but can run very fast. Okay, so this is whole about the Australia continent की उसमें कौन कौन से लैंडफॉर्म्स होते हैं, कहाँ से कहाँ तक इसका स्प्रेड है, कितना वो फैला हुआ है। If we want to take a short revision तो इसमें देखते हैं जो कॉन्टिनेंट है ये पूरा का पूरा साउथ हेमिस्फीयर में लाइज करता है। ओके, अगर लैटिट्यूड लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड देखें तो लैटिट्यूड इसका लगभग 10 डिग्री नॉर्थ से स्टार्ट हो, सॉरी 10 डिग्री साउथ से लेके 39 डिग्री साउथ तक है। ओके, लॉन्गिट्यूड्स देखें तो 130 डिग्री ईस्ट से लेके 153 ईस्ट तक है। ये पूरा ओशियन से कवर है अपने चारों साइड से, इसीलिए इसको ओशियनिक कॉन्टिनेंट या फिर आई आइलैंड कॉन्टिनेंट भी बोला जाता है। क्लियर? ओके, इसमें मेन कंट्रीज यहाँ पे फिजी, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रिया या फिर जो पपाय ग्रेट पपाय न्यू गिरा न्यू गिरी। ओके, ये यहाँ की मेन कंट्रीज हैं, इसकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंट्रीज मानी जाती है। और इसके अलावा इसका जो सरफेस होता है, ओके, सरफेस को फोर पार्ट्स में डिवाइडेड किया गया है। First one is western plateau, second is central lowland, third one is eastern mountain range and fourth is coastal region. Okay, ये इसके। और अगर एरिया के बारे में देखें तो एरिया इसका लगभग seventy six lakh eighty six thousand and eight hundred and fifty square kilometre तक फैला हुआ है। ओके, और यहाँ का नेशनल एनिमल कौन सा है? कंगारू। क्लियर? और जो न्यूजीलैंड की नेशनल बर्ड कीवी। तो ये हो गया पूरा Australia कॉन्टिनेंट के बारे में। So thank you.